Magnetic effect of electric current, इसमें भी आपको बाइफर्केट करना है, इसके दो मीनिंग्स हो सकते हैं। पहली बात, ELECTRIC CURRENT को फ्लो करवाइए, उससे मैग्नेटिक इफेक्ट को जनरेट कीजिए। जैसा आपने हीटिंग इफेक्ट पढ़ा था उसी का ये जस्ट उसी तरीके का है। ELECTRIC CURRENT के फ्लो होने से उस अप्लायंसेज में मैग्नेटिक इफेक्ट जनरेट हो रहा है और ये मैग्नेटिक इफेक्ट आपके यूज़फुल वर्क में उसमें कन्वर्ट किया जा रहा है, ठीक है ना। जैसे फॉर एग्जांपल इसमें लगभग सेम है। अब इसमें क्या है डेफिनेशन देखिए, व्हेन ELECTRIC CURRENT फ्लो, वहाँ भी फ्लो हो रही थी हीटिंग इफेक्ट में, यहाँ भी फ्लो हो रही है। थ्रू ए वायर, वायर में था वहाँ भी। अब ये क्या हो रहा है, वहाँ हीट प्रोड्यूस हो रही थी हीटिंग में, अब यहाँ क्या हो रहा है, वो जो अप्लायंसेज है वह मैग्नेट की तरह बिहेव कर रहा है और इसी को बोला है magnetic effect of ELECTRIC CURRENT, क्योंकि मैग्नेटिक इफेक्ट जो जनरेट हो रहा है वो किस कारण से हो रहा है, ELECTRIC CURRENT के। उन्होंने कहा एक एग्जाम्पल बताइए, ये दो एक एग्जाम्पल। इन्होंने कहा इस तरीके का आपने एक सिस्टम बना, एक सर्किट बनाया जिसमें क्या किया, एक कार्डबोर्ड लिया, एक कार्डबोर्ड ट्रे के अंदर जो मैच बॉक्स है, take the cardboard tray from a match box, मतलब अंदर वाली वो निकाली, उसके अंदर आपने क्या किया, उसके ऊपर की तरफ आपने कॉपर का वायर को इस तरीके से पैरेलल, ये किस तरीके से बिल्कुल पैरेलल है और इस तरीके से आपने इसको बाइंड किया। ये वायर इधर से स्टार्ट हो रहा, फिर आपने मैं करते करते इसको इस तरीके से यहाँ से ले गए, सिंपल। अब आपने कहा इसके अंदर एक कंपास रख दिया जाए। कंपास बोले तो एक आपने ये तो बना, बना ये डायरेक्ट आता है, है ना, इसके अंदर मैग्नेटिक नीडल होती है, ठीक है ना। वो क्या दिखाती है, वो डायरेक्शंस को बताती है जो कि नॉर्थ साउथ होता है, है ना। वो अपने आप मूव करती है और उसी से डायरेक्शन पता पड़ता है। उसको आपने अंदर रख दिया। अब आपने इसको क्या किया, इसको आपने सर्किट से जोड़ा। सर्किट में एक सेल लगा हुआ है, एक स-, एक स्विच लगा है अभी ऑफ पोजीशन में और एक बल्ब लगा है, सिंपल। तो इसने कहा कि फ्री एंड वायर को आपने इलेक्ट्रिक सेल स्विच से जोड़ा। अब आपने स्विच को ऑन किया, मतलब ये वाला जो पोजीशन है इस केस में क्या हो रहा है, यहाँ पर आप ऑन कर रहे हो। ऑन करने के बाद क्या होगा, ऑन करते ही आपने देखा कि नीडल में थोड़ा सा डिफ्लेक्शन पैदा हुआ, नीडल में मूवमेंट हो रहा है। तो बोला ऐसा कैसा हो गया, तो वो जो डिफ्लेक्शन हुआ वो किस कारण से हुआ, मैग्नेटिक इफेक्ट के कारण से हुआ, ठीक है ना। अब आपने कहा कि स्विच ऑफ कर दीजिए, तब आपने देखा कि नीडल में जो, जो डिफ्लेक्शन था वो अपनी ओरिजिनल पोजीशन में फिर से आ गया।
है ना। जैसे नॉर्थ साउथ में था अभी, वो नॉर्मली नॉर्थ साउथ में ही रहता है, पर जैसे ही आपने ऑन किया तो वो उसका डिफ्लेक्शन हुआ, कुछ मूवमेंट आया, जैसे ही ऑफ किया तो वापस वो नॉर्थ साउथ में आ गया। इसका मतलब हुआ क्या, अगर ELECTRIC CURRENT को आप फ्लो करने के बाद ही ऐसा हो रहा है, इसका मतलब उसी के कारण से हो रहा है। तब आपने कहा कि ये जो अपनी पोजीशन पे आया है इलेक्ट्रिक फ्लो के कारण से, तो उसका कारण बताया कि क्योंकि ये मैग्नेट बन गया है। किस, कि, किसमें मैग्नेट बना, कि इस वाली चीज़ में मैग्नेट बना है। इस मैग्नेट ने अंदर वाली मैग्नेट को मूव करने के लिए फोर्स क्रिएट किया, और ये जो वायर का, ये जो वायर में मैग्नेट बना, वायर को अगर मान लो कोइलिंग की तरह कर दिया जाए तो उसके अंदर मैग्नेट बनता है। तो ये वायर में मैग्नेट बना और अंदर वाला मैग्नेट को उसने, जैसे मान लो आपने कभी एक मैग्नेट देखे होंगे, अगर मैं नॉर्थ पोल और साउथ पोल, ये नॉर्थ पोल और साउथ पोल, आप इनमें देखना कि दोनों आपस में रिपल्शन होता है, सेम पोल में हमेशा रिपल्सन होता है, नॉर्थ नॉर्थ रिपल्शन। इसी तरीके से साउथ साउथ, जैसे मान लो इसकी जगह मैं साउथ साउथ कर देता तो क्या होता, साउथ और साउथ होता तो भी ये रिपल्शन होता है, पर नॉर्थ साउथ होता तो, नॉर्थ साउथ होता है तो वो अट्रैक्शन करता है। ये बात आपने इजीली गेन की होगी, छोटे बच्चे आते थे। तो यहाँ पर इसी तरीके का एक डिफ्लेक्शन क्यों हुआ, क्योंकि यहाँ पर एक और मैग्नेट का जनरेशन हुआ और आपकी जो मैग्नेटिक जो नीडल है वो पहले से मैग्नेट है, तो दो मैग्नेट के अंदर कुछ तो रिपल्शन होता है, कुछ तो रिफ्लेक्शन आता है। और ये बात उन्होंने किस तरीके से प्रूव की, क्योंकि ELECTRIC CURRENT को फ्लो, फ्लो करने पर आया, इसीलिए वो बोल रहे हैं कि ये क्या है, magnetic effect of electric current है। इसी प्रिंसिपल को यूज़ करते हुए इलेक्ट्रोमैग्नेट का जनरेशन किया जाता है, ठीक है ना। इसमें क्या किया जाता है कि जब भी ELECTRIC CURRENT पास की जाती है कोयल से, ये एक कोयल है, है ना, तो ये जो पूरी जो नेल है वो किसकी तरह बिहेव करेगी, वो मैग्नेट की तरह बिहेव करेगी। और इसी को बोलते हैं हम इलेक्ट्रोमैग्नेट। मतलब दो वर्ड से बना है ये, इलेक्ट्रो प्लस मैग्नेट, मतलब मैग्नेट का जो जनरेशन हुआ वो किस कारण से हुआ, इलेक्ट्रिसिटी के कारण से। इसको जब दोनों को मिलाएँगे तो उस केस में आप देखना कि एक वो वर्ड आएगा, कैसे, ELECTRIC CURRENT pass through a coil, ये वाली कोयल। अब ये कैसी है, इंसुलेटेड वायर, कोयल भी कैसी है, इंसुलेटेड वायर, मतलब अंदर की तरफ कॉपर का वायर है, इसके ऊपर की किसकी कवरिंग है, प्लास्टिक की कवरिंग है, और इसको आपने ऊपर से लगा दिया, ठीक है ना। और अंदर की तरफ ये क्या चीज़ है, ये है आयरन का नेल और उसके ऊपर इंसुलेटेड वायर है।
ओके, तो अब आपने इसका ELECTRIC CURRENT को फ्लो करवाया तो ये किसमें कन्वर्ट हो गई, ये कन्वर्ट हो गई मैग्नेट में। ये तो प्योरली करंट को फ्लो करवाने वाली है, बट ये जो वायर है इसके अंदर वायर है कॉपर वायर, और इसके ऊपर इंसुलेटेड कोटिंग लगी हुई है, पर इसमें करंट तो फ्लो हो रहा है क्योंकि अंदर कॉपर में तो हो ही रहा है। अब आपने उसका करंट का फ्लो करवाया तो ये इस तरीके से करंट का फ्लो हुआ, इस तरीके से ये राउंड राउंड होता गया, राउंड राउंड होता गया, यहाँ से निकला और ये करंट को इस तरीके से एक सर्किट बनाया। जिस तरीके से एक सर्किट बना है और एक कोयल में हुआ है, तो यहाँ पर हुआ क्या, मैग्नेट किसमें बनी, इस आयरन नेल ने बिहेव करना शुरू किया मैग्नेट की तरह। इस इलेक्ट्रिसिटी कारण से इस आयरन नेल का मैग्नेट में कन्वर्ट होना, इसको बोलते हैं हम इलेक्ट्रोमैग्नेट। सिंपल। ये कहाँ यूज़ होता है, ये यूज़ होता है जब आप क्रेन वगैरह यूज़ होते हैं ना, क्रेन में यूज़ होता है ये, ठीक है ना। ये बात जो मैंने आपको बताई है वो सब चीज़ें ये है। देखो स्विच ऑन किया, होने के बाद में क्या हुआ, इसमें मैग्नेट बना। अब आपको पता कैसे चला कि मैग्नेट बना, कि बोले यहाँ पर आपने कुछ पिन्स रखी, यहाँ पे, यहाँ पे मैंने आयरन की पिन रखी तो वो यहाँ पे चिपक गई, इसके ऊपर आयरन की पिन चिपक गई। जब इससे पहले नेल से नेल चिपक नहीं रही थी, जैसे आपने ऑन किया करंट फ्लो हुआ और ये मैग्नेट बनी, और उस तुरंत क्या हुआ, इसने अट्रैक्ट किया आयरन नेल को, अट्रैक्ट किया और यहाँ पे आयरन नेल चिपक गई, ठीक है ना। इस केस में क्या हो रहा है कि मैग्नेट बनी, उसने पिन को अट्रैक्ट किया और जैसे ही ऑफ किया ये सारी जो नेल्स है वो सारी क्या हुई, वो हट गई, बस सारी यहाँ यहाँ गिर गई। फिर ऑन किया तो फिर ये जाके यहाँ पे अट्रैक्ट हुई, फिर आपने ऑफ किया तो फिर से ये नीचे आ गई। इसका मतलब है कि ELECTRIC CURRENT के कारण से ऐसा फ्लो हो रहा है। अच्छा, इसका यूज़ आप ELECTRIC BELL में भी करते हैं। क्या होता है ये ELECTRIC BELL, कि ELECTRIC BELL में इस तरीके की बेल होती है पुराने ज़माने की, है ना। इसमें आप देखिए ये, ये देखो कॉपर की वायरिंग है, देखो मैंने कहा कॉपर की वायरिंग को किसी आयरन के टुकड़े के ऊपर अगर राउंड राउंड घुमा दिया जाए तो करंट का फ्लो होता है और इसके कारण से इसमें मैग्नेट का जनरेशन होता है। तो नीचे वाला जो है ना ये वाला आयरन, वो मैग्नेट बनाएगा, और जैसे ही मैग्नेट बनाया तो उसने क्या किया, इस वाले पास वाले आयरन को अट्रैक्ट किया। जब इसने इसको अट्रैक्ट किया तो ये यहाँ से इसके टच हुआ, टच होने के बाद में इन्होंने क्या किया, साउंड प्रोड्यूस किया। उस तरीके से साउंड आया, वो बे, बेल का साउंड जो आता है, है ना, ट्रेन ट्रेन, इस तरीके से आवाज़ आई। तो ये कह रहा है कि ये इसमें मैग्नेट, सबसे पहले काम क्या हुआ, सबसे पहले काम हुआ इलेक्ट्रिक का फ्लो होना। फ्लो होने के बाद में यहाँ से इसका इलेक्ट्रिसिटी का राउंड राउंड मूव करना, और उसके कारण से नीचे की तरफ जिससे आयरन के ऊपर ये इसे लपेटा हुआ है, इसके अंदर इसका मैग्नेट में कन्वर्ट होना, मैग्नेट का इस वाले आयरन को आप इधर की तरफ अट्रैक्ट करना, क्योंकि मैग्नेट आयरन को अट्रैक्ट करेगा। इस आयरन के कारण से ये इसका यहाँ पर नॉकिंग करना और नॉक करके आवाज़ का पैदा करना। तो आप देख रहे हैं आवाज़ कैसी होती है, ट्र, इस तरीके से। तो हमारे यहाँ जो करंट आती है वो कैसी आती है, वो डीसी करंट आती है।
जैसे डीसी करंट कैसी होती है, देखिए इस तरीके से, ए सॉरी एसी करंट आती है, अल्टरनेट करंट आती है, तो कभी पॉजिटिव और कभी नेगेटिव। तो पॉजिटिव में मैग्नेट बनेगा, अट्रैक्शन होगा, बेल बजेगी, नेगेटिव में नहीं होगा तो वापस छोड़ देगा, फिर पॉजिटिव में बनेगा, फिर टच होगा, फिर नेगेटिव में फिर छोड़ देगा, फिर पॉजिटिव में बना, फिर नेगेटिव में छोड़ा। तो इस तरीके से ट्र इस तरीके से आवाज़ आएगी, है ना। जब बनेगा तब टच होगा, जब छोड़ेगा तब दूर, जब बनेगा फिर टच होगा, है ना। इसको थोड़ा सा इस तरीके से डिटेल में बता सकते हैं आप। यहाँ देखो, यहाँ भी वही चीज़ दिखा रहा है वो, इसी का एक वो सिंपल उसी तरीके का चीज़ है ये। क्या लिखा हुआ है देखो यहाँ कि इन्होंने कहा कि ये यहाँ से स्विच ऑन किया, करंट का फ्लो हुआ, क्योंकि पॉजिटिव से जाता है करंट, जाकर इसके अंदर फ्लो किया उन्होंने, इसके अंदर यूँ ऐसा करने से इसमें मैग्नेट बना, क्योंकि आयरन में ही बनना है। इस आयरन ने यहाँ वाले इसको यहाँ से क्या हुआ, इसको पास में खींचा, खींचने के बाद में क्या होगा, यहाँ से स्ट्राइकर ने स्ट्राइक किया तो साउंड का साउंड प्रोड्यूस हुआ, स्ट्राइक करते साउंड प्रोड्यूस हुआ, और इस तरीके से ELECTRIC BELL वर्क करती है। तो ये सारी चीज़ें क्या है, ये बता रही है कि आप इलेक्ट्रोमैग्नेट को किस तरीके से आपकी घरों में यूज़ करेंगे। आपकी बुक में भी लिखा है, देखो आपकी बुक में क्या लिखा है कि magnetic effect of electric current, और उसके बाद में देखो ये पूरा यही वही बात लिखी है। फिर इन्होंने इस तरीके का सर्किट बना के उन्होंने कंपास से उन्होंने वो किया है। इसके बाद में इनका बहुत बड़ा योगदान है, इनका नाम है ओरस्टेड, हैंस क्रिश्चियन ओरस्टेड। इन्होंने उस समय इन्होंने एक्सपेरिमेंट करके बताया था कि देखो इस तरह से मैग्नेट का होता है, कंपास में देखो ये डिफ्लेक्शन आ रहा है, ये इसी कारण से आया। और इन्होंने इनके बारे में इलेक्ट्रोमैग्नेट के बारे में बताया। मैग्नेट बता के ये आप पहले हम करवाते भी थे कि सब बच्चों से कहते थे कि आप इस तरीके से आप घर पे कर सकते हो, तो आप करंट का कभी यूज़ मत करना, ज़्यादा करंट का 220 वाट का तो बिल्कुल मत करना, इस वाले करंट का तुरंत अगर झटका लगते ही उसमें आपके माइंड के फ्यूज उड़ जाएँगे और वो जो नर्वस सिस्टम ब्रेकडाउन होता है वो ठीक भी नहीं होता इजीली। तो आपको करंट को बिल्कुल हाथ नहीं लगाना, कोई प्रोजेक्ट आपको दिया नहीं गया है, ठीक है ना। इलेक्ट्रोमैग्नेट के बारे में साफ-साफ लिखा है कि इलेक्ट्रिसिटी के कारण से मैग्नेट बनी है, और इसका यूजेज कहाँ होगा, ELECTRIC BELL में। और ELECTRIC BELL कैसी होती है ये मैंने इसकी फंक्शनिंग आपको बताई है। इसमें एक थोड़ी सी साफ-साफ क्या दे रखा है, ये देखो कोयलिंग साफ-साफ दे रखी है। ये देखो इसमें आपको कोयलिंग जो होती है ना वो थोड़ी सी संभल के करनी होती है। इसमें देखो अंदर की तरफ ये वाली चीज़ है ना, ये आयरन की इस तरीके की, ये सॉफ्ट आयरन है, इसके ऊपर इस तरीके से आपने क्या किया, ये कॉपर वायरिंग, इंसुलेटेड वायरिंग को इस तरीके से किया है। और ऐसा सावधानी से करेंगे तभी इसके अंदर इसमें बनेगी मैग्नेट, और मैग्नेट बनेगी तब वो देखो खरे खींचेगा। अब आप देखो कभी खींचता है और कभी नहीं, उस केस में देखो इस तरीके की उसकी पिक बनी हुई है। मतलब जब आपने उसको खींचा मतलब अट्रैक्ट किया, तब आप देखना ये इस तरीके से आया, जब छोड़ा तो वापस चला गया। तो इसीलिए आप देखना ये इस तरीके से दिख रहा है वाइब्रेटिंग मोड में, है ना। ये इसी तरीके से ये ELECTRIC BELL जो पुराने ज़माने में तो ऐसी थी, अब थोड़ी सी नई हो गई है।